हलो एवरिबन आज के इस वीडियो लेक्चर में आप देखेंगे जेई 2023 में पुछा हुआ है एक और सवाल यह 25 जनवरी सिफ्ट 2 में पुछा गया था जीपी टोपिक से लिया गया सवाल बहुत कंसेप्चुल कोई भी बुक बनाएंगे इस टाइप का सवाल आपसे बनना च सवाल पूछे जाते हैं जिसमें से 20 सवाल होता है मल्टिपुल च्वाइस को मतलब चार ओप्सन दिये हुए रहेंगे उसमें से आपको कोई एक ओप्सन लिखना और दस सवाल रहता है नुमेरिकल वैलू टाइप यहनि सवाल दिया वा रहेगा लेकिन उसका ओप्सन नहीं रहेगा जो भेलू होगा नुमेरिकल वैलू उसका अंसर आपको लिखना है तो उसी टाइप के सवाल में यह 25 जनवरी को सिप्ट टू में पूछा गया था देखिए बहुत ही अच्छा सवाल कुस्टन है फॉर्द टू पॉजिटिव नंबर से एंड बी इफ एबी वन वा सवाल में दो वहरीवल है और दो कंडीशन दिया हुआ है तो सिंपल सा बात हो गया कि सवाल केल्कुलेशन का हो गया जितना वहरीवल उतना कंडीशन मिले तो सवाल बहुत आसान हो जाता है चाहे आप उसको केल्कुलेट करने में जो टाइम लगाईए लेकिन सवाल यह बह इन दोनों कंडिशन से आपको सवाल को बना लेना है तो चलिए पहला कंडिशन लगाते हैं हमलों पहला कंडिशन क्या है कि और अधर हम लिख दे रहले और बी सी जीपी नहों हो तो भी का स्कुायर बराबर होता है जुटा सी इधर हम लिख देते हैं हो बात अगर a b c gp में है तो आपको जानना चाहिए कि b a square is equals to होता है a into c यानि बीच वाले का square तो यहाँ बीच वाला का square क्या हो जाएगा b a square a equals to होगा a into 1 upon 18 यानि b a square is equals to हो गया a बटा 18 समझ रहें बात को यहाँ से आप a का value निकाल लिजे तो a का value हो जाएगा आपका 18 b a square इसको हम लोग यूज करेंगे आगे a का value हो गया 18 b a square अब दुसरा condition को लेके चलते हैं दुसरा condition क्या है कि 1 upon a 10 और 1 upon b यह a p में है 1 upon a 10 और 1 upon b r in a p यह a p में है तो a p का condition क्या होता है a p का condition आप जानते हैं कि अगर a b c a p में हो a b c r in a p तो ऐसे स्थिती में 2 b बराबर होगा a plus c या b is equals to a plus c upon 2 a p में है तो तो यहां प्लिख सकते हैं b का double यानि बीच वाले का double तो 10 का double हो जाएगा 20 बराबर 1 upon a plus 1 upon b और इसको further expand कर लेते हैं तो 20 is equals to होगा a b l c m तो यहां मिल जाएगा b plus a या इसको लिख सकते हैं a plus b यानि आप और इसको आगे बढ़ाईए तो a plus b is equals to हो जाएगा 20 a b a plus b is equals to 20 a b अब इस a के जगह पर आप रख देजे 18 b a square a plus b is equals to हो गया 20 a b तो a के जगह पर होगी आपका 18 b a square plus b is equals to 20 a के जगह पर 18 b a square i into b यह हो जाएगा आपको 18 b a square plus b is equals to 360 b q a और b कह रहा है कि positive number है इसका मतलब b 0 के बराबर नहीं है तो आप b को cancel कर सकते हैं b को cancel कर देते हैं दोनों तरब b से divide कर देते हैं चुकि b 0 नहीं है इसलिए b 0 रहता तो आप divide नहीं करते तो यह हो जाएगा 18 b plus 1 is equals to 360 b a square अब एक simple सा यह factorization का बात हो गया यह हो जाएगा 360 b a square minus 18 b minus 1 is equals to 0 यह quadratic format में आ गया अब चाहें तो इसको quantity से भी बना सकते हैं यह factorization से बना सकते हैं तो multiply करके आना चाहिए 360 जोड़ घटाव करके आना चाहिए कितना आपको 18 तो इकॉंस अफेक्टर मिल जाएगा आपको कि जड़ा सोचिए कुना करकर करके आना चाहिए 360 जोड़ घटाव करकर के आना चाहिए 18 तो 30 और 12 को कर लिजिए बारत याई 36 360 हो जाएगा अब बड़ा बला साइन हो जाएगा नेगेटिव 30 बला इसको आप लिख सकते हैं 360 b square minus 30 b plus 12 b minus 1 is equals to 0 अब यहाँ पर देखिए 30 b common आ जाएगा तो यह हो जाएगा 12 b minus 1 अब पलस 1 common हो गया तो 12 b minus 1 is equals to 0 अब 12 b minus 1 is a whole factor है इधर हो जाएगा 30 b plus 1 is equals to 0 अब दो factor का product 0 है तो कोई न कोई 0 होगा तो बारी बारी से 0 करेंगे इसको 0 करेंगे 12 b minus 1 is equals to 0 तो b का value होगा 1 by 12 और 30 b plus 1 is equals to 0 करेंगे तो b equals 2 होगा minus 1 by 30 अब यहां पर ध्यान रखना है concentration बनाए रखना है सवाल बनाने में क्या भाई सवाल कर रहा है कि तू positive numbers है यह और बी फॉर दर टू positive numbers a and b इसका मतलब यह हो गया कि बी का तो हम निगेटिव भैलू लेंगे ही नहीं यह भैलू हम नहीं लेंगे इसको छोड़ देंगे क्योंकि यह निगेटिव आ गया तो हमको सिर्फ यह भैलू लेना होगा बी का भैलू 1 by 12 यह नहीं हो हो गया 1 by 12 अब a निकालने के लिए आप यहां से सहारा लिजिए a is equals to 18 b square तो a is equals to 18 into b square यह नि 1 by 12 into 1 by 12 यह कार दीजिए आप 6 to 12 6 3 जा 18 और 3 4 जा 12 यह नि 1 by 8 यह हो गया आपका a का भैलू a का भैलू हो गया 1 by 8 और b का भैलू हो गया 1 by 12 यह और b दोनों का भैलू मिल गया अब हमको जो find out करना है उसको देख लेते हैं क्या find out करना था यह देखे 16 a plus 12 b यह हमको find करना था तो 16 a therefore 16 a plus 12 b is equals to 16 into a यह नि 1 by 8 पलस 12 into b यह नि 1 by 12 यह कर जाएगा एट तू जा 16 तो बन जा टू आप पलस 1 यह कितना आ गया थिरी यह आपका अंसर है थिरी प्रूरे तीस सवाल में से आपको 16 लगबर 12-13 सवाल आपको 11-12 के सलेबर सेस्टा पकड़ा जाएगा जो सिर्फ और सिर्फ basic concept के जिसमें आप सकता होगी जिसमें आप basic जानते हैं तो इस सवाल को बना सकते हैं इस type का सवाल बना सकते हैं यानि 50% problem बनाने के लिए आपको कोई असुवधा नहीं होनी चाहिए अगर basic भी पढ़ते हैं तो तो हम नहीं समझते हैं कि सब्सक्राइब का सवाल बनाने में आपको कोई असुवधा होनी चाहिए ठीक है आज के वीडियो में इतना ही फिर जीपी से रिलेटेड और सवाल या दोधर 24 का हम पूरा दोधर 23 का पूरा सेशन हम देख रहे हैं आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दुसरों में इससे सेर भी कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद